चट्गन गुड मॉनिंग कैसे हैं आप लोग आसा ही नहीं पुन्द विश्वास है कि आप सभी सब परिवार सानंद शुखी संपन और मस्ती के मूड में होंगे यदपी जीवन में बाधाएं आती हैं लेकिन उन बाधाओं का टट कर सामना हर इंसान को करना चाहिए मजबूती के साथ सामना करना चाहिए और हसते हुए उन बाधाओं को चुनावती देने चाहिए यहीं जीवन का सार है, यहीं जीवन जीने का तरीका है, छदगन, है ना, ध्यान दिजेगा, छदगन, आज हम लोग, JPSC प्रतियोगिता पर इच्छा, जो कि प्रतियत युवा का सपना होता है, कि कास मैं बीडियो बनू, कास मैं CEO बनू, कास मैं DSP बनू, कास मैं District Education Officer बनू, क कास मैं अन्य उच्छ प्रसासनिक पदों पर विराजमान हूँ, छदगन, JPSC का ख्वाब, हर युवा अपने मन में सजोई रता है, कि कास मैं इन प्रतियोगिता परिक्छों में सफलता प्राप्त करूं, तो ना केवल उसके गाउं में, बलकि उसके परिवार में, उसके सम पर आपके चेहरे पर एक अफसर की पसनालिटी आएगी, छदगन उस चीज को अनुभाव किजिए, कि जब आप आइने के सामने खाये रहेंगे, और उस समय आपके सरीर पर खाकी वर्दी और DSP का तमगा यहां पे लिखा हुआ रहेगा, DYSP, DSP, तो उस समय आप कासा प्रत उतरेंगे, लोग आपको परनामसर और सैलूट थानेदार लोग मारेंगे, उस समय को अनुभाव किजिए, कि आपको कैसा लगेगा, छदगन उस पल को अनुभाव किजिए, जब आप बीडियो बनेंगे, प्रखंड विकास प्राधिकारी बनेंगे, छदगन एक चारी हैं, वो उनके स्वागत में, उनके सम्मान में खावे हो जाते हैं, और प्रणाम सर, गुड मॉनिंग सर, के आपको जो है अभिवादन मिलेंगे, सोचिए उन लम्हों को कि कैसा प्रतित होगा, छदगन जब आप स्टिटियो बन जाएंगे, कॉमेर्सियल टैक्सेसन अफिसर बन जाएंगे, और अपने कर्याले में जाएंगे, तो वहाँ भी आपको वही सम्मान मिलेगा, हर जगह आपको सम्मान के नजरों सो देखा जाएगा, समाज, परिवार, राज, जिला, रास्ट आप पर गरू करेगा, और तो और आपके माता-पिता के खुसी का तो अज मेरी बेटी, कॉमर्सियल टैक्सेशन ओफिसर है, सोचिए उस लम्हे को, उन सपने को देखिए, कि जब आपके पिताजी के पास को जाकर के कहेगा, कि सर, आपके बेटे वीडियो हैं, जासा अप फोन कर दीजे ना, मेरा वला मनरेगा का का काम करवा देजेगा, प्ली इस, आप उनको बोल दीजे ना, मेरा दाखिल खारीज का मुटेशन हो जाएगा, उस समय आपकी माता-पिता के चहरे पे जो खुसी होगी, उनका सीना 56 इंज का हो जाएगा चातगन, और उनकी गंजी के साइज जो थी, वो चौरी हो जाएगी, और वो गंजी नहीं लाकर क आपको देनी होगी, सोचिए, जिस फ्लैट के बहर जाकर के आपके पिताने कभी सपने देखे होंगे, कि कास ये बंगला मेरा होता, कास ये फ्लैट मेरा होता, है ना, उस फ्लैट के दरबान ने, आपके पिताजी को कहा होगा, कि नहीं, जाओ, क्या देखते हो यहां से, भ उसके वुरिध हैं तो उनके अंदर में 40 बर्स के जवान की चमा का जाएगी छटगन ये मैं आपको दावे के साथ कर सकता हूँ छटगन तरसासनिक पताधिकारी के पद का ग्लेमर पावर टाकर और सबसे बड़ी बाद आम लोगों के साथ इंटरेक्शन समाज के ऐसे अभिवंचित वर्ग जो गरीब हैं जहां तक विकास की रोस्नी नहीं पहुँची हैं जो समाज के दबे कुचले वर्ग हैं उनको विकास की किरन तक पहुँचाना उनको गरीब और कल्यानकारी योजनाओं से जोड़ना बेरोजगारों को रोजगार देना इससे बवापुन का काम क्या हो सकता है छादगन एक बीडियो चाहे तो अपने पूरे प्रखंड में कितने लोगों को रोजगार देता है मन रेगा के तहर आप जानते होंगे एक बीडियो अपने प्रखन को चाहे तो चमन बना सकता है किस तरीके से जब उनके पास जितिनी तरह की योजनाएं आती हैं किन सरकार और राजिसरकार की उन योजनाओं को धरातल पर लाकर उनको सही दिशा में कारे करवा करके सही मॉनिटरिंग करके एक बीडियो एक सीयो अपने प्रखन को चाहे तो विकास के पथ पर एक गंगा बहा सकते हैं चादगन ये होता है ताकत ये होता है पावर चादगन मैं ये नहीं कहता कि पावर का आप गलत इस्तेमाल कीजे ताकत का गलत इस्तेमाल कीजे मैं हमेशा से कहता हूँ कि यदि आपको भगवान ने सा जो बिचारा जिसके खेत के फसर लहलाहाने से पहले ही उसके खेत में जमीन में दरार आ गई है जो सुखे से प्रभावित है उसको किसान आथिक योजना के तहत मदद दिलवा दिजे आप उस विर्द महिला को मदद कर दिजे जिसको पेंसन नहीं मिलता है जिसका माथे पर को प्रप्या भी आप कमा लेजेगा तो उतनी दुआएं आप नहीं कमा सकते हैं जो दुआएं आप इन पदों पधा करके आम जनता गरीब जनता अभिवन्चित जनता समाज के दबे कुछले लोग निधन लोगों की मदद करके कर सकते हैं यह सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है सहर के बच्चे वीडियो स्योडियस पी बनते हैं पुरे गाउं में सम्मानित किया जाता है फूल मालाओं से लाग दिया जाता है और गालजियन्स को भी सम्मानित किया जाता है सोचिए आपकी पिताजी ने जावे में हाल कलकला देने वाली ठंड में काम किया है गर्मी में पसीना बहाया है, इंट ढोया है बालू ढोया है, छरीड होया है, है ना, खेतों में कुदाल और हल चलाएं हैं, किसके लिए ताकि मैं जो काम नहीं कर पाया जो मैं सपना नहीं देख पाया जो मैं अपने सपने को पूरा नहीं कर पाया वो भले जावे की ठंड रातों में भी जम के महनत करते हैं लेकिन ख्वाब उनका क्या होता है कि मैं अपने बच्चे के मैं अपने बच्ची के परवरिष को कभी भी कम नहीं होने दू मैं उसको सिक्षा की रोसनी से कभी भी दूर नहीं होने दू और मैं उसे एक पर अधिकारी बनाओं छदगन, हर माता-पिता का सपना होता है कि वो अपने बच्चे को प्रसास्निक अधिकारी बनाएं क्यों? क्योंकि आप पावर देखते हो ताकर देखते हो, रुतबा देखते हो ग्लैमर देखते हो और काम करने का अंदाज भी देखते हो छदगन, आप कई ऐसे परसास्निक अधिकारीओं से मिले होंगे जिन्होंने, जिस जीले में उनकी पदस ठापना हुई उन्होंने उस जीले को चमन बना दिया विकास की गंगा बहादी एक सेक आदस गाओं का निर्मान कर दिया बिजली, सिख्षा, सरक, स्वक्ष पेजल, रोजगार, स्कूल हर छेतर में उन्होंने इतना काम किया कि उनका जैसे ही ट्रांसफर होता है लोग पलके पाउने बिछा देते हैं विरोध करने लगते हैं आन्दोलंग करने लगते हैं कि नहीं, इस प्रसासनी का दिकारी का इनका टांसफर यहां से नहीं होना चाहिए हमारा क्या होगा यह बहुत ही काम करने वाले हर दिल अजीज प्रसासनी का दिकारी थे तो छादगन आपको भी ऐसा ही बनना है काम करना है छादगन और काम आप तभी कर सकते हैं जब आप इन पदों पर बहाल हो इन पदों पर आपकी न्यूक्ति हो और इन पदों को आप प्राप्त कर सके छादगन सोचिए आप जीले के DSP हैं आप अपने अनुमंडल के सबसे बड़े पुलिस पदारिकारी हैं SDPO हैं, DSP हैं, छटगन कोई महला जिसे पत्तारित किया जा रहा है वो आपके पास आ रही है दहेज के लिए इसको परिशान किया जा रहा है आप उसे न्याए दिला देते हैं कितनी खुसी होगी आपको अन्तरीक और उस महला को कितना सुकून मिलेगा सोचिए आप इस बात को आप सोचिए कि कोई कमजोर बैक्ती को कोई अपराधी धंका रहा है, डरा रहा है उसके जमीन पे कबजा कर ले रहा है आप DSP हैं, आप उसे न्याए दिलाते हैं आप राधी को गिरफ्तार करके जेल भेशते हैं सोचिए उस गरीब आदमी की दुआएं आपको जीवन में कितने काम आएंगी तो छदगन ये पद केवल ताकत, क्लैमर और पावर का पद नहीं है छदगन ये पद है समाज के हर वर्ग के पती अपना दिश्टिकोन बदलने का ये पद है समाज के अभिवन्चित वर्ग के लोगों को मदद करने का ये पद है समाज के ऐसे सोशित दलित और पिछले वर्ग के लोग जहां विकास की किरन नहीं पहुंची है वहाँ विकास की किरन को पहुँचाने का है इसलिए छदगन ध्यान रखिए इंतजार कर रहा है JPSC आपका आने वाले समय में JPSC में अनेक रिक्तियां छदगन आने वाली है अभी आपने देखा होगा छटी JPSC के प्रत्युक्ता परे च्छोएं संपन हुई है अब जो आने वाले समय में जो JPSC के वेकंसी आने वाली है वो कमाइंड वे में आने वाली है और बहुती बवे पैमाने पर आने वाली है इसलिए आपको भी आउसर मिला है अपने गाउं से अपने सहर की सवकों पर तो लोग कहें कि देखो DSP सहब के पिताजी जा रहे हैं देखो DSP की माताजी जा रही है देखो विडियो सहब के पिताजी जा रहे है देखो विडियो सहब की माताजी जा रही है देखो सियो साहब के पिता जी जा नहीं है, देखो सियो साहब की माता जी जा नहीं है, क्या खुशी होगी आपके माता पिता के चेहरे पे, सोचिए छादगन, उन सपनों को शकर कीजे, उन सपनों को देखिए, क्या आनंद आएगा, और याद रखिए, जब सपने अच्छे ह होते हैं जब बैक्ति सपना अच्छा देखता है तो उन्स सपनों को पूरे करने के लिए वह बहुत शकारात्मक उज्जा के साथ एक जुठ होकर पूरे दिमाग को एकागर करके जुठ जाता है उन्स सपनों को पूरा करने के लिए और यह उक्ति याद रखेंगे को जब तक कि तुम JPSC के पत्योगता परिक्षाओं में अंतिम रूप से सफलता प्राप नहीं कर लेते हो, DSP नहीं बन जाते हो, वीडियो नहीं बन जाते हो, सियो नहीं बन जाते हो, कॉमर्सियल टैक्सेर्शन ओफिशन नहीं बन जाते हो, इस्टिक एजुक्रेशन ओफ सिक्षा और सिक्षकों के बीच में, विद्याथी और सिक्षकों के बीच में एक सांदाज संतुलन स्थापित कर सकते हैं, और सरकारी स्कुलों में भी वह गुनवत्ता पुन अध्यापन दिलवा सकते हैं, जो कि नीजी स्कुलों में भी नहीं दी जा सकती है, छदगन इसल होता है उसको पूरा करने के लिए सक्ती भी उतनी ही जादा लगानी पहती है छगन माउंट एवरेश पर चाहने के लिए जादा उज्जा जादा एकागलता जादा सक्ती जादा ताकत की जोड़त होती है लेकिन एक छोटी सी पहारी पर चाहने के लिए उतना मेहनत नहीं करन पहता है इसलिए ख़ाब जब बढ़े हैं सपने जब बढ़े हैं और पद जब बढ़ा है तो मेहनत भी छदगन वैसा ही करना होगा भूल जाना होगा दुनियादारी भूल जाना होगा टीवी फिल्म भूल जाना होगा मित्रता को भूल जाना होगा वाटसप चैटिंग को भ study everywhere study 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 चारों और क्या होना चाहिए चाइए पहाई का महौल सिर्फ और सिर्फ पहाई पहाई और पहाई तो कि जीवन में अभी कि दो साल की महनत अभी की एक साल की महनत चाइए आने वाले 60 पैसर साल तक आपको आराम नाम सम्मान इजट पैसा सब कुछ दिलवाएगी और अ मस्ती कर लिया मौझ मस्ती में समय गवा दिया दोस्ती यारी सिनेमा चोक चौराहे पर अड़ाबाजी और अन्य चीजों में फेस्बूक वार्सप चैटिंग में अपने समय को बरबाद कर दिया तो आने वाले समय में फिर छटगन आपको लोग केवल यहीं कहेंगे कि देखो काम करना काज का दुस्मन अनास का कुछ नहीं कर पाया यह लाका कुछ नहीं कर पाया बैठल बेगारी रह गया तो छटगन क्या आप चाते हैं कि लोग ऐसा कहें क्या आपके गाजियंस काउस में क्या असर होगा जब लोग यह कहेंगे कि यह बैक्ती कुछ नहीं कर पाया अपने जीवन में, ये जिन्दगी भर दोस्ती ही करता रहा, ये जिन्दगी भर अड़ाबाजी ही करता रहा, ये जिन्दगी भर केवल मतदगस्ती ही करता रहा, नहीं छातरगन, ये अपने माता पिता के पती सच्ची गुरु दक्षिना नहीं होगी, ये अपने गुरुओं हैं तो मुझे पाना हैं दुनिया की कोई ताकत मुझे इस प्रत्योगता परिक्षा में सफलता से नहीं रोग सकती है इसलिए कठीन परिश्रम करें चादगन और अपने आपको इस सपने को साकार करने के लिए जम कर मेहनत करें चादगन जर्खंड लोकसिवा आयोग जेप्य परिक्षा ढरता है दूश्रा होता है चादगन means जिसे मुझे परिक्षा काह जाता है और तीसरा होता है चादगन इंटर्व्यू जिसे सप्साधकार काह जाता है है ना चादगन JPSC के परिक्षा आप दें UPSC के परिक्षा दें Other State Public Service Commission की परिक्षा दें जैसे बिहार का आप दे सकते हैं राजिस्थान का आप दे सकते हैं मद्द प्रदेश का आप दे सकते हैं 36गव का आप दे सकते हैं उत्राखंड का आप दे सकते हैं हर्याना का आप दे सकते हैं कई हिंदी भासी ऐसे राज्य है जहांके पतियुक्ता परिक्षाओं में आप भाग ले सकते हैं कमों बेस सिलेबस लगभग सबका एक जैसा है चादगन कोई बहुत विश्यस अंतर देखने को नहीं मिलता है इस जिसको आपको ध्यान दखना होगा चादगन गौर कीजेगा राज लोक सेवा आयोग और संग लोक सेवा आयोग के पतियुक्ता परिक्षाओं में केवल इतना सा अंतर होता है चादगन कि संग लोक सेवा आयोग UPSC के प्रस्णों के जो पैटन होते हैं कोस्ण स्टेप तो होते हैं विसलेसनात्मक भी कोस्ण होते हैं तथ्यात्मक भी होते हैं लेकिन यहाँ पर प्रस्णों का लेबर UPSC के तुल्ला में थोड़ा सा आसान होता है है ना तो चादगन UPSC के तयारी के लिए क्या रननिती अपनाएं क्या स्टेटजी अपनाएं किस तरीके से आप तयारी करें कि पत्युक्ता परिक्छों में सुनिस्चित की जाए सके सफलता और आप इस पत्युक्ता परिक्छों में सफलता प्राप्ट करें हम लोग यही टिप्स देने के लिए आज आपके समक्ष में आए हैं चादगन और मुझे बहुत खुसी होगी कि हमारे द्वारा बताएगे टिप्स को यदि आप अपने जीवन में आत्मशाद करते हैं अपनाते हैं और उन चीजों को जो है बिल्कुल उसी अंदाज में आप तैयारी करते हैं तो हम ये दावे के साथ कर सकते हैं कि आपको सफलता से कोई भी ताकत नहीं रोख सकती है सफलता निश्चित तोर पर आपके कदम चोबीएगी चादगन ध्यान देंगे चादगन गौर कीज़ेगा जारकन पब्रिक सर्विस कमिशन की एक्जामिशन तीन चर्णों में होती है प्रारंभीक परिक्षा चादगन पीटी जहां दो पेपर कुछी जाते हैं पेपर वन हंड़ेट कुस्टन्स हंड़ेट कुस्टन्स का दो नमता है बबु यहां भी हंड़ेट कुस्टन्स रते हैं यह भी दो मांक्स के रते हैं टू हंड़ेट है ना यह प्रिलिम्स में आता है चादगन प्रिलिम्स परिक्षा जिसे प्रारंभीक परिक्षा भी कहा जाता है पीटी भी कहा जाता है इसमें आपसे उमीद की जाती है कि आप किसी भी विशय पर तथ्यात्मक और विश्लिस नात्मक दोनों प्रकार का अध्यान किये हैं की नहीं आपने NCRT की पुष्टक छटी से बार्वी तक की पढ़ी है की नहीं आपने पूरी जानकारियों को समेटा है की नहीं आप जार्खन के बारे में जार्खन का इतिहाद, जार्खन का भूगोल, जार्खन की राजववस्था, जार्खन की कला संस्किती, जार्खन का अर्थववस्था, जार्खन के समसमाई घटना चक्र इन सब पर आपकी प्रकाव है की नहीं, पैनी निगाहे हैं की नहीं यदि आप इन सब चीजों पर ध्यान देते हैं आप GS की हर पेपर History, Geography, Policy, Economic, Science Current Affairs सब पर पकल बना करके रखते हैं और एक समान महतों देते हैं तो फिर प्रारंभीक परिक्षा में सफलता प्राप्त करने से आपको कोई भी नहीं रुख सकता है पीटी में आपका तथ्यात्म करध्यान गहन विसलेस नात्म करध्यान आपको सफलता के द्वार पर पहुँचा देगा इसलिए आपको प्रारंभीक परिक्षा के लिए अपने सामान ग्यान की पेपर पर तो पकल मजबूत करनी ही होगी साथ इसाथ चाडगन आपको जेप्यस्टी परारंभिक परिक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए झारकन पेपर जोकी पेपर टू है ये स्पेसल झारकन है चाडगन सो सवाल केवल झारकन से और पेपर वन में भी दस सवाल झारकन से यानि हम दोनों को यदि छात्रगन मिला लें तो 110 सवाल केवल जारखंड से पूछे जाते हैं छात्रगन कहा जाता है जैसा देवता वैसा पूचा जैसा देश वैसा देश चात्रगन चुकि 110 सवाल केवल जारखंड से पूछे जाते हैं फर्स्ट पेपर में 10 सवाल और सकेंड पेपर में 100 सवाल जात्रगन नियम कहता है कि आप जारखंड पर विसेज ध्यान दें जारखंड पर स्पेशल कंसंट्रेट करें जारखंड के विवीद पुष्टकों को तो पहें ही साथ इसाथ हाद चैप्टर के बार प्रैक्टिस टेस पेपर को भी बनाएं वस्तुनिस्ट पस्टनों के भी प्रैक्टिस करें इससे आपका जारखंड पर बन जाएगा जारखंड के इनसाइकलोपीडिया जारखंड सरकार का गज़ेटियर और जारखंड प्रकाशित अन्य जितने भी प्रकार के पुस्तके हैं जिनमें सरकार की आथिक योजनाओं से लेकर के हर गतिवीधियों की जनकारियां और थंटिक रूप से दिजाती है उन सभी को मिला करके आपके सामने हम प्रस्तूत करेंगे ताकि आपके प्रस्न छूटने ना पाय जारखंड ये हम लोगों का साथक प्रयास होगा लेकिन आपको भी स्टार्टिस भी बना करके चलनी होगी कि आपको मुख्य रूप से फोकस करना होगा जारखंड पर पेपर टू के लिए क्योंकि पेपर 2 में 100 कुस्टन जार्कन से पुछे जाएंगे और पेपर 1 में 10 कुस्टन जार्कन से पुछे जाएंगे जार्कन जार्कन देश का एकमात्र ऐसा राज्य है जो प्रारंभिक परिक्षा में 110 प्रस्न अपने राज्य से पुछता है चदगन जार्खन के बच्चे जार्खन के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं आपको बाबा बैदनात मंदिर देवघर में हैं आप जानते हैं है ना माचिन मस्तिका मंदिर रजरप्पा में दामोदर और भेरवी नदी के संगम पर है आप जानते हैं, बाहर के लोग इस चीज़ को जानते हैं, वो किताबों से अध्यान करके धीरे धीरे इस पर लफटार को पकल सकते हैं, लेकिन आप चुकि जारखन के बासिंदे हैं, तो जारखन के बासिंदों को जानने में इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन हाँ, दूसरे राज़े के बच्चों को इनके लिए मेहनत करनी होगी, उन्हें किताबों के सहरे, किताबों के द्वारा, हमारे द्वारा बताएगे, अध्यान सामगरी के द्वारा, ऑनलें कक्षाओं के द्वारा, इस पर पक़व बनानी होगी, और छादगन जार्खन में हम लोगों की जो टीम रहेगी और हम लोग जो जिस प्रकास से आप लोगों को पहाएंगे हम लोग वादा करते हैं कि चाहे वो C&D Act हो, SPT Act हो, जार्खन से पुछे कि जितने भी एतिहास, बुगूल, जार्खन की राजववस्ता, जार्खन की आत्वववस्ता, जार्खन की कला संस्कृति, जार्खन का समसमाई घटना चक्र, सब पर हम लोग बहुत ही बहनत करके करते हैं, एक प्रसंद रहेंगे, तो उसके चार अप्सन रहेंगे, है ना, कैसे आपसे पुछ देगा, कि जार्खन में बाबा, बैदनाथ मंदिर का निर्मान, किस राजा ने करवाया था, छटगन अप्सन में रहेगा, राजा, एनी नाथ साहदे, दूसरा अप्सन में र रहेगा, राजा, मनोज, चंदरा, चौथा अपसन में रहेगा, राजा, लाई, चंदर, तो क्या जवाब दीजेगा आप, छटगन, राजा, पूरन, मल, जेप्स से में पुछा गया सवाल है, प्रतम जेप्स से ने सवाल को पुछा था, कि जहर्कन में, जो बाबा बैदन का मंदिर है, है न वो मंदिर देवख़ में जो इस्तित है, उस मंदिर का निर्मान व किस राजा ने करवाया था तो राजा पूरन उमल ने करवाया था तो छädगर्ण, आपको स्धुधब आपको कैसे रहेंगे, ज selling a option रहेगा b option रहेगा, c रहेगा D रहेगा, E रहेगा, छदगन है न, अपना, ये रहेगा, और आपको जो भी लगता है, कि हाँ, ये answer सही है, तो इसको रंग दीज़े, मालिज आपको लगता है, B सही है, तो आपको अपने OMA सिट में B को रंग देना है, ये objective type के question आते हैं, यानि कि एक प्रसन के 5 विकल्प या चार विकल्प आपके सामने में छदगन रहेंगे, ये चीज़ को आपको थ्यान देना है, छदगन, प्रारंभिक परिक्षा को पास करने के बाद, आपको कौन से परिक्षा रहनी है, मेंस, नाम ही इसका है, मुख्य परिक्षा, छदगन, जैसा नाम, वैसा काम, नाम भी है मेंस, और नाम भी है मुख्य परिक्षा, तो सही माइनों में ये मुख्य है, छदगन कई लोग पीटी स्पेसलिस्ट तो बन जाते हैं, अब्जेक्टिव के वो खिलारी होते हैं, वन डेर के मैच में लगातार सेंचूरी माते है लेकिन जहां टेस्ट मैच की बात आती है, वहाँ पर वो अंधे मुगिल जाते हैं, टेस्ट मैच में सुनने पर बोल्ड हो जाते हैं, टेस्ट मैच में विकेट नहीं ले पाते हैं, टेस्ट मैच में अपना प्रदसन अच्छा नहीं कर पाते हैं, तो छदगन मैं यहीं अन तो पहुंच करके सेमी-भाइनल मेहाँ जाये गा तो फाइनल में पोफ़ुच पाईएगा चदगा, तो समझ लेजे कि मेंस एक तरीके का सेमी फाइनल है, जो आपıs फाइनल के दरवाजे को खोटगटा देता है, इसलिए छदगन मेंस के लिए आपको अलग से बहुत ही कि दुन्रीति आपको छद्गन बनानी होगी, तभी आप मेंस परिक्षा को पास कर सकते हैं. छद्गन ऐसे मैंने कई उधारन देखे हैं, कई विद्याथियों को मैंने देखा है, कि उन्होंने प्रादमभी करिक्षा कई बार पास की, लेकिन मुख पर इक्षा में वो पास नहीं कर पाए कई वित्याति मुझे ऐसे मिले जो उन्हें कहा कि सर पीटी में हम बहुत अच्छा पदस्टन करते हैं हमारा स्कौल भी बहुत अच्छा दाता है लेकिन मुख पर इक्षा में हम आ करके सा लटक जाते हैं फस जाते हैं कभी 20 अंक से छूट जाते हैं कभी 30 अंक से छूट जाते हैं अंक नहीं आ पाता है सर लीक करके तो पूरा आते हैं लेकिन नंबर नहीं मिलता है सर कौशन छूट जाता है टाइम मैनेजमेंट गरवा जाता है इस तरीके के समश्याएं उनके सा सब्सक्राइब आते रती हैं, छटगन ध्यान रखेगा, मेंस पर आपने जिस दिन कमांड कर लिया, उस दिन आपको इस एक्जामशन में सफलता से कोई नहीं रोख सकता है, छटगन मेंस में यदि आपके स्कोर बहुत अच्छे हैं, इंटर्यू में थ्वासा नंबर कम भी आ अच्छा किया, और इंटर्यू में नंबर कम भी आ गए, तब भी आप अच्छा रैंक प्राप्त कर सकते हैं, ये मेंस की महिमा है, जिसे आपको ध्यान रखना होगा, छटगन मेंस में आपसे क्या उमीद के जाती है, ध्यान जेगा, मेंस में आपसे उमीद के जाती है, च्द्गं आपके मन में बात आ रही होगी, कि सद्गर ये राइटिंग स्किल क्या होती हैmir च्द्गं ध्यान दिजेगा लेखन छ्द्धन आपका प्रस्टूति करण हैं च्द्गं आप किसी भी एंसर को किस तरीके से लिखते हैं नमबर एक, आप subjective जो लिख रहे हैं अपनी बातों को, उसका introduction कैसा है, कहा गया first impression is last impression, फिल्म का ट्रेलर अच्छा होता है, तो फिल्म भी अच्छी होती है, यदि आपका introduction दमदार है, यदि आपका introduction सांदार है, यदि आपने बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपना introduction लिखा है, किसी भी प्रस्ट के उत्तर में, तो विश्वास मानिये, एक्जामनर के नजर में, आपका अंक, जो है, वो जादा आने की संभावनाएं सत्पतिशत रहेगी, छदगन, introduction सांदार लिखिए, किसी भी चीज़ का ये पैमाना होता है, छदगन, दूसरी बात क्या होती है, कैसे प्रस्टूत करते हैं, मैं हमेशा से काता हूँ, कि अपने आपको प्रस्टूत करें अलग तरीके से, छदगन, काच के बीच में, जदी हीरे को भी लग दिया जाए, तो वह भी काच के जसा लगने लगता है, लेकिन चब उसी हीरे को एक सोकेस में, एक पहुत पहुत बहुत जाती है, छदगन, इसलिए लिखने का अंदाज, लिखने की सैली, दूसरों से अलग हट करके यदी होगी छदगन आपकी, तो आपको नंबर मिलेंगे, आपको मौलिकता से युक्त लेखन सैली को अपनाना होगा, किताबी भासा का परियोग कम से कम करना होगा, सीमा का अतिकरमन न करें, छदगन, आपको मालिजे जेपेस्टे में लिखा गया है, कि दो सो सब्दों में ही उत्तर दें, तो ऐसा न करें आप, कि डिर सो सब्दों में ही लिखके छोड़ दें, या फिर तीन सो सब्दों में उसका अंसर दे दिये, क्यों भाई, अरे गरे यहां पर आपकी कौपी कहां जाएगी? बनारस हिंदो उनिवर्सिटी आपकी कॉपी कहा जाएगी अलाहाबाद उनिवर्सिटी आपकी कॉपी कहा जाएगी दिल्ली उनिवर्सिटी आपकी कॉपी कहा जाएगी जोहला नहरु उनिवर्सिटी आपकी कॉपी कहा जाएगी जामिया मिलिया विस विद्ध्याले आपकी कॉपी कहा जाएगी काशी विद्ध्यापीट ऐसे ऐसे इस्थान पर आपकी कॉपी उन चुनिंदा बैक्तियों के पास जाएगी जो पुस्तके लिखते हैं जिन्नोंने बुक एक से बहकर एक किताबे लिखी है उनके पास पॉपी आपकी जाएगी छदगन एक एक लाइन को वो गौज से परहेंगे और जहां भी आपने थोई से भी गलती की एक पॉइंट को दोहराने की भी कोशिस की तो समझ लिजे कि आपके अंक गए आपकी कहानी खतम हो गई चोटा मोटा एक्जामसन नहीं है चदगन प्रसासनिक पदों के लिए प्रसासनिक पदाधिकारियों के लिए निउक्ति के लिए यह प्रतियुकता पर इक्छा ली जाती है बिएस्पी बिडियो शीयो कोमर्सियल टेक्सेसन ओफिसर आपको बनाया जा रहा है डिष्टिक एजुकेशन ओफिसर आपको बनाया जा रहा है चदगन ऐसी स्थिती में आपसे उमीद की जाती है कि कम से कम भासागत असुधिया तो आप नहीं करें कम से कम हरसाई दिर्गई का ग्यान हो कम से कम ये सब चीजों में यदि आपकी गलती है मालेज़े आपने 10 लेन लिखी और उसमें से 10 गलतिया आपने लिख दिया तो एक्जामनर के नजरन में इंप्रेशन खराब होगा चदगन उसे लगेगा कि इसकी असुधियों को अभी से सुधारें न्यूज़ पेपर का एडिटोरियल पहें यदि आप English Medium के student हैं तो English Medium के न्यूज़ पेपर्स पहें यदि आप Hindi Medium के हैं तो Hindi Medium का एडिटोरियल पे जो समपादी की प्रिष्ट आता है उसको पहें क्या फाइदा होगा आपकी spelling खुद बखुद सुधरनी शुरू हो जाएगी कि इसको कैसे लिखा गया था पेपर में क्योंकि पेपर में असुधी नहीं होती है चादगन वहाँ पे जो भी जे लिखा जाता है एडिट करके लिखा जाता है कई दोज से गुज़रता है और वहाँ पे संपादक महदय से लेकर के उप संपादक सब लोग देख करके लिखते हैं तो इसलिए चादगन वहाँ पर आप निउजपेपर का एडिटोरियल पहें आपको इसका निश्चित तोर पर फाइदा होगा जादक सब्स्ट सिमा का मैंने कहा कि अतिकरमन न करें सब्स्ट सिमा जितना कहा जाए ठीक है कुछ सब्स्ट कम हो रहे हैं जैसे 200 सब्स्ट में लिखना है आपने 190 सब्स्ट तक लिखा 180 तक चलेगा कोई दिक्कत नहीं है आपने 220 भी कर दिया 230 तक भी चलेगा 210 तक भी चलेगा वो भी चलिये 6 में हैं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन उसके बाद आप अतिकरमन कर देते हो तो फिर वो दिक्कत हो जाएगी उन सिमाओ को लिमिट्स को बाद न करे छदगन ये मेरा आपसे पसना रिक्वेस्ट होगा इसे ध्यान देंगे चल्गन दूसरी बात जो जाननी है आपको मुख्य परिक्षा के लिए कि आपसे क्या उमीद की जाती है चल्गन कोई भी प्रस्न पूछा जाता है हर बच्चा हर विद्याथी हर प्रत्योगी कोशिस करता है कि उस परस्न का जवाब दें लेकिन अंक उसे जादा मिलता है जो दूसरों से जादा पॉइंट्स लिखता है चात्रगन आपने यदि दूसरों से जादा पॉइंट्स लिखें आपके points दूसरों से ज़्यादा दमदार हैं किसी ने अकबर के धार्मिक निती में 10 points लिखें और आपने 15 points लिख दिया तो आपके नमबर ज़्यादा आएंगे आपने दमदार points लिख दिया तो आपके नमबर ज़्यादा आएंगे ये विश्वास मानिये चहदगन सिंदू गाटे सभ्यता की नगर नियोजन परनाली से कुछ सनाया किसी ने 8 पॉइंट लिखे आपने 15 पॉइंट लिखे और 15 हों पॉइंट दमदार तरीके से लिखे सांदार उसको डिस्क्राइब किया मैपवर्ट तर दिखाया उसमें है ना और कोटेसंस भी दिये तो विश्वास मानिये कि आपको नंबर ज़्यादा आएंगे इसलिए चहदगन पॉइंट से ज़्यादा से ज़्यादा अपने तरकस में रखें ताकि आप एक्जामसन में दूसरों से ज़्यादा पॉइंट सो लिक सकें ताकि आपको दूसरों से ज़्यादा अंक आएं तो कि मेंस में जिनके ज़्यादा अंक आते हैं वही सफल हो सकता है चहदगन तो इसलिए दनिती को बनाएं मेंस में कोशिस करे कि मैं जादा से जादा अंक एक्जामनस से लेने की कोशिस करूँ उन्हें मजबूर करें कि आपको जादा से जादा अंक दें क्यों? यहीं आपका पस्तूतिकरन कहलाता है यहीं आपका जो है एक तरीके से प्रिजन्टेशन कहलाता है जिसे आपको सुधाना होगा चादगन और किताबों का अध्यन करके आपको ये नोट्स में कोशिस करनी होगी संस्थान का भी प्रयास होगा कि हम लोग जो नोट्स आपको चादगन लिखाएंगे वो नोट्स अपने आप में बहुत ही सलीके से त्यार किये गए कई किताबों से इंसेकलोपीडिया से मिला करके और कई विद्वानों और विस्सग्यों के द्वारा को त्यार किये जाएंगे जो कि अपने आपने आपके लिए मिल का पत्थर और संजियूनी बुटी का काम करेंगे एक ideal answer हम लोग आपको लिखाएंगे छादगन जिसे लिख करके आप सफलता के द्वार पर बिल्कूल दस्तक दे सकते हैं कहीं कोई परिशानी नहीं होगी छादगन लेखन छम्ता में, मेंस में आपसे यह भी उम्मीद की जाती है कि किसी भी चीज के पती आप नकारात्मक रवया अपना करके नहीं लिखें छादगन, महत्मा गांधी से आपको कितनी भी नफरत क्यों न हो, महत्मा गांधी के पती आपके मन में कितनी भी घ्रिना क्यों न हो, लेकिन यदि आजाए सवाल कि भारती सोतंता संग्राम में महात्मा गांधी के योगदानों का उलेक करें तो छदगन कभी भी नकरात्मक बातों को नहीं लिखेगा क्योंकि वो हमारे राष्ट पिता है छदगन पिता की तो सिकायत और नकरात्मक बाते नहीं कही जाती है तो राश्ट पिता है वो, राश्ट पिता के संबन्द में कभी भी नकारात्मक टीपनी न करें छदगन, छदगन जहां बैठेंगे एक पदाधिकारी बनके, विडियो, CEO, DSP, District, Education Officer, Commercial Accession Officer बनके बैठेंगे, उसके पीछे तश्वीर किसकी लगी होगी, राश्ट पिता की, महत उत्मा गांधी की, और राश्ट पिता की तस्वीर लगी रहेगी, जिसके, जो है, साय तले आप बैठे रहेंगे, उनकी निंदा नहीं की जाती है, छदगन, राश्ट पिता जैसे भी हैं, है ना, आप उनकी प्रसंसा करें, आप उनके प्रती सकरात्मक सोच रखें, यह हम में, UPSC के एक्जामसन में, तो अब कभी भी नकारात्मक मत लिखिएगा छदगन, बी पॉजिटीव, और यह चदगन, आधा गिलास भरा हुआ है, आधा खाली है, पहले देखिए कि आधा गिलास भरा हुआ तो है, फिर ना देखिए आधा गिलास खाली है, लेकिन पहले ह में, तो हर वैक्ति में नकारात्मकता मिल जाएगी, है ना, आप तो हो सकता है कि स्वर में भी नकारात्मक गुन खोजना शुरू कर देखिए, तो छदगन, सकारात्मक हो जिएगा, तो संतुस्ट भी रहिएगा, आत्म संतुस्ट रहेगा आपको, कि नहीं चलो, मैं हर्ग चीज में पॉजेटिव देखने की कोसित करता हूँ, नेगेटिव में भी पॉजेटिव को ढूनने की कोसित कीजे, ठीक है, मैं ये नहीं कहता, कि आप नेगेटिव बातों को नहीं लिखें, नकारात्मक चीज़ों को ना लिखें, लेकिन सकारात्मक के बाद नकारात्मक ज़ादा अच्छा होता है, ज़ादा प्रभाव साली होता है, ये चीज़ों को ध्यान रखेंगे, चद्गन माली जो औरंगजेव की धार्मिक ने दिया गई, है ना, ये औरंगजेव का चदित च्द्रन आ गया, और आपको औरंगजेव करक्टर से नफरत है, और आप लिख करना सुरू कर दिया, चद्गन विश्वास मानिये, आपको अंक बहुत ही कम दिये जाएंगे, लेकिन चद्गन वही आपने प्रस्तूतिकरन को बदला और लिखना सुरू किया, कि मुगल सासकों में औरंगजेव सबसे जादा चरित्रवान सासक था, इसे जिंदा पीर, च इसे दिखावा बिलकुल भी पसंद नहीं था, इसने तुला दान प्रथा, जरोखा दर्शन, इत्यादी प्रथाओं पर लोग लगा दी, विश्या वृति, नित, शंगीत जैसे, जो एस्वर विलासिता के संसाधन है, उन पर लोग लगा दी, या आज के लोक्तांत्रिक व पुरान की आयतें लिखता था कागज में, उसको बजार में बिकवाता था, और उससे अपना गुजारा करता था, लाजकोस से एक भी पैसा नहीं लेता था छदगन, बहुता था नहीं, लाजकोस का जो पैसा है, वो किसका है, गरीबों का है, लाजकोस का जो पैसा है, वो क सनवाधानिक पदादीकारी हैं यदि उनकी सोच और अंग्जेव जैसी हो जाए तो इस देश का काया पलट हो जाएगा आज देख लिजे सांसदों विधायकों को मिलने वाली सुईधाएं में जब भी बाते होती हैं तो सारे सांसदों विधायक चाहिए वो किसी भी पार्ट सब एक है यहां पर अजने चीज़ों में विवाद हो जाएगा चाहिए लेकिन यहां पर सब हम साथ साथ हैं हो जाता है औरंग्जेवता जीवन एक सबक है चाहिए तोकि राजपोस से एक रुपया नहीं लेना एक राजा होता विभी टोपी सिलकर के गुजारा करना और मन गांजा, अफीम, सराव सब परोक लगा दिया सुची कितनी बगई बात थी ये छटगर ये सब आइडियलोजी थी ये एक आइडियल सासकता ठीक है मैं मानता हूं कि उसमें नकारात्मक गुन थे हिंदू मंदिरों को ध्वस्त करने कादेश दिया कटरता उसके अंदर में समावेशित थी कुरूलता उसके अंदर में समावेशित थी धार्मिक मतांधता उसके अंदर में समावेशित थी मैं इससे इंकार नहीं करता लेकिन पहले सकारात्मक पहलू फिर नकारात्मक पहलू को लिखेंगे तो ये एक अच्छा इंप्रेशन जमाएगा और आपको निश्चित तोर पर अंक अच्छे दिलाएगा यहीं मुख परिक्षा के स्टाटेजिव बनाएए चटगन इसलिए लेखन साहली को विक्सित करें जादा से जादा पॉइंट लिखें सब्दों का अतिक्रमन न करें सब्द सीमा में रहा करके ही गागर में सागर देने की कोशिश करें तो आपको मुख परिक्षा में सफलता से कोई भी ताकत चटगन नहीं रोख सकती है इसलिए मुख परिक्षा में आपकी दनिती होनी चाहिए कि अलग तरीके का प्रस्तूती करन और उसे अलग अंदाज में प्रस्तूती करन यहीं आपको सफलता का लास्ता तै करेगा यहीं आपके सफलता का मारगो को तसस्त करेगा चादगन ध्यान दिजेगा चादगन तिसरी चीज जो कि ये प्रस्ती के लिए मुख परिक्षा को यदि आप पास कर जाते हैं मुख परिक्षा में सफलता के जंडे आप बुलंद कर देते हैं तो फिर छादगन आपको बुलाया जाएगा इंटर्वू के लिए साक्षातकार छादगन साक्षातकार में क्या देखा जाता है आपकी व्यक्तित्तु कैसी है आपका personality कैसा है आपके अंदर में नत्यत्तु छम्ता leadership quality है की नहीं आपको यदी किसी अनुमंडल का पुलिस पराधीकारी बना दिया जाए तो आप सही माइनों में पुलिस पराधीकारी के रूप में उस अनुमंडल में अपराध पर नियंत्र और पुलिस व्यवस्था को एक साथ टीमवर्क के द्वारा ले करके चल पाएंगे की नहीं आपको किसी प्रखंड का प्रखंड विकास पराधीकारी ब्लॉग डवलप्मेंट ऑफिसर बीडियो बना दिया जाए तो ऐसे स्थिते में आप उस ब्लॉग में अन पराधीकारि के लिए आपके वक्तितों को बनाती है ये सारे चिंजों को देखा जाता है छगन इंटर्यू में ये भी देखा जाता है कि आपका बहवार कैसा है आप तुरंत प्रोधित और आवेशित तो नहीं हो जाते आपके खिलाप यदि कोई भी नकारात्मक टिपनी होती है तो आपको मुद्दाबाद के नारे भी सुनने परेंगे तयार अखना होगा इसके लिए है ना ऐसा नहीं कि मुद्दाबाद के नारे लग रहा है आप डियस पी हैं और आपके कर्यारे के बाहर पब्लिक आकर जमा हो गई और मुद्दाबाद मुद्दाबाद के नारे लगा तो आप गोली चलाने कादेश दर दीजेगा, है ना, गोली चलवा दीजेगा, आप लोग पर क्रोधित होके, नहीं छद गयन, नौकरी से हाँ धोना पढ़ेगा, और जेल भी जाना पहुझ जाएगा, इसलिए छद गयन हमेशा ध्यान रखिए, इंटर्यू में आप से देख छदकार में आपको देखा जाता है, साथी साथ, विपरित परिस्थितियों में भी मुस्पूराने की कलाप में हैं के नहीं, कठीन चुनोतियों को भी आपको ज्हेलने की छमता हैं के नहीं, आप विपरित परिस्थितियों में भी अपना संतुलन, अपने आपको बनाए र आप उस आत्मिश्वास को बहाएं शद्गन क्योंकि इंटर्यू में 25-30 मिनट में आपके जीवन में 25 साल 26 साल 27 साल जो भी आपकी उम्र है आपका क्या व्यक्तितु है 25-30 मिनट के अंदर सक्षादकार बोर्ड में बैठे वे महान विद्वान गन और साथ इसाथ मनोची किस्सक जो कि सैकेटरिस्ट होते हैं वो आपके चलने के अंदाज, बोलने के अंदाज, बैठने के अंदाज आपका फेसियल एक्स्प्रेशन किसी बेचीज पर आपकी प्तति किरिया को देख करके वो बता देंगे कि आप सही माइनों में अधिकारी बनने के लायक है या नहीं इसलिए छदगन अपने वक्तित्तु का विकाश करें और इंटर्यू बोर्ड के सामने अपने आपको मुस्कुरा कर प्रस्तूत करें छदगन, हमेशा जाद रखें खिला हुआ गुलाब, खिला हुआ फूल सबों को अच्छा लगता है खिला हुआ चेहरा सबों को अच्छा लगता है छदगन, मुस्कुराते हुए पांच-छे सकेंड की मुस्कुराहर से जब आपकी तस्वीर आती है तो जब वह इतनी खुबसूरत तस्वीर आती है मुस्कुराते हुए तो जब आप मुस्कुराते हुए इंटर्यू देंगे तो या आपके आत्मिस्वास को पदस्चित करता है चादगन मैं आप से पुछता हूँ आपको मुस्कुराता हुआ बैक्ति पसंद है या एकदम सिरियस रहने वाला है ना आप बोलेगा सर मुस्कुराता हुआ बैक्ति पसंद है क्यों मुस्कुराते हुए बैक्ति को देख करके आपकी भी बाच ही खिल जाती है आपको भी अंदर से खुशी महसूस होती है आप भी मुस्कुराते हैं और जिन्दगी इसी का नाम है चादगन इसलिए मुस्कुराते रहना ही जरूरी होता है ये ध्यान में रखेंगे मैं ये नहीं कहता कि आप जाएं और इंटर्व गोर्ट के सामने एक दम हसने लग जाएं जो जो से है ना मैं ये नहीं कहता मेरा कहने का मतलब है कि आपके चेहरे से कंफिडेंस जलकना चाहिए आपके चेहरे से आत्मिस्वाब जलकना चाहिए आपके चेहरे से खुसी जलकनी चाहिए आपके चेहरे पर खौफ का मनज़र नहीं होना चाहिए चदगन, आपके चेहरे पर डर नहीं होना चाहिए, आपके चेहरे पर सिकन नहीं होनी चाहिए, आपके चेहरे पर दवाब नहीं होना चाहिए, आपके चेहरे पर तनाओं नहीं होना चाहिए, ये इंटर्यू बोर्ड में वो लोग देखते हैं, चदगन, आप इंटर्यू ब लेकिन वहीं आप कि गलत सलत जवाब आप दे रहे हैं आएं बाएं जवाब दे रहे हैं ऐसा लगता है सर्थ मुझे लगता यह होगा लगत नहीं सर यह होगा वो होगा इस तरह का confusion किरेट कर रहे हैं तो फिर आपकी सफलता संदिग दो जाएगी इसलिए छदगन जो जानते हैं उतना ही इंटर्यूव में जवाब दें जो नहीं जानते हैं सीधे इंटर्यूव बोर्ट से शमा याचना कर लें स्रीमान मैं शमा चाता हूँ मैं इसका जवाब नहीं जानता हूँ जिस भासा में आप comfortable हैं उसी भासा में इंटर्यूव दें ये नहीं कि अंग्रेजी भासा में मैं इंटर्यूव दूँगा तो मुझे बहुत अच्छे आंक आएंगे या मेरा impression अच्छा बनेगा नहीं छदगन इस गलत भयमी को अपने अंदर से दूर कर लें जिस भासा में आप अपनी अभिवैक्ती को सांदार तरीके से इंटर्यूव दूर के सामने प्रस्तूत कर सकते हैं उसी भासा का आपको परियोग करना चाहिए न कि किसी अन्य भासा का इसलिए छदगन यार दखेगा आप अपनी भासा जहांपर आप बहुत ही कमफर्ट जोन में हैं उसे ही प्रस्तूत करें ये ध्यान में रखेंगे चदगन गौर करेंगे साचाकार में आपकी परस्नालिटी इंटर्यू में आपकी परस्नालिटी देखने के बाद ही आपका चैन जेप्यस्टी के लिए कर लिया जाता है छगन जैसी personality आपकी होती है उसी तरह की सेवाओं के लिए भी आपकी नियुक्ती की जाती है यद्पी आपके 24 पर भी निर्भर होता है लेकिन आपकी personality भी इस चीज के लिए बहुत जादा माइने रखती है इसे छगन कमर कसलें मेहनत करें उस जावान बने और लक्ष को निधरित करके अलजून की तरह तीर चलाना सीखें छगन कि मेरा लक्ष यदि है तो वह JPSC है और इसमें सफलता मुझे प्राप्त करनी है मुझे कोई दाकट नहीं रोख सकती है तो छगन धन्द जेगा प्रारंभिक परिक्षा objective टाइक के questions मुखे परिक्षा subjective and objective बोथ यहां पे रहते हैं objective भी questions यहां पे रहते हैं प्रतेक papers में 10-10 questions रहते हैं तो वो objective का भी आपका यहां पे फ्वासा जो है यहां वाला pity वाला पहाई मेंस में भी काम आजाएगा लेकिन साथ इसाथ यहाँ पर क्योंकि सब्जर्टि कोसन जादा रहते हैं तो यहाँ पर आपकी लेखन की छमता का परिचय होगा, कि आपकी लिखने की सैली कैसी है? आपका पस्टूतिकर्ण कैसा है? आपका अनदाजे बयां कैसा है? आप सब्सब्सीमा कातिक्रमन तो नहीं करते हैं आप किसी के पती नकरात्मक रवया रखते हुए तो नहीं लिखते हैं ये सब चीजों को इद्धम चेक आउट करें छादगन हंडाइटिंग कोई बहुत मैटन नहीं करती है बहुत से लोगों को गलत फाहिमी है कि मेरा handwriting उतना अच्छा नहीं है तो हमका JPSC पास कर पाएंगे नहीं ये गलफ़ेमी नहीं रखे चादगन यदि ऐसी बात होती तो कोई बैक्टर डॉक्टर और इंजिनियर बनता ही नहीं डॉक्टर का पुर्जा जो डॉक्टर दवा लिखता है चादगन उनकी भी handwriting कही करें डॉक्टर के अच्छी नहीं होती है तो वो कैसे बनते हैं आसी बात नहीं है कि handwriting आपके थोड़े सी ख़राब है या थोड़े सी अच्छी नहीं है तो आप नहीं बन पाओगे नहीं हाँ handwriting ऐसी होनी चाहिए कि कम से कम इस परस तोर पर दिखाई दे और आप इस गल्फ फहमी में मिलना रहें चादगन मैं इस परस तोर पर कहना चाहूँगा बेबाग तरीके से कि आपके handwriting बहुत अच्छी है लगता है कि एकदम छाप दी आपने computerized notes बन करके से अच्छा ने आपके और आप सोचिए कहा हम पास कर जाएंगे handwriting के बदल बदल नमबर मिल जाएगा तो नहीं चादगन इस गलत फहमी को दूर कर दें graduation, pg, intermediate में जरूर नमबर मिल सकते हैं handwriting के बदलत वहाँ पर impression जम सकता है लेकिन यह बड़ा exam है यह प्रसासनिक पदारीकारी बगए ओहदे का examination है जहां आपकी copy वो जाचेंगे जिनोंने पुस्तके लिखी है बगए बगए professor, lecturer, vice chancellor आपकी copy को जाचेंगे वहाँ पर कभी भी इस गलत फहमी में न रहिएगा कि मेरे handwriting अच्छी है तो मुझे अंक अच्छी आ जाएंगे इस गलत फहमी को जद्गन दूर करेंगे ध्यार दखीगा जद्गन मेंस के बाद तीसी और अंतीम जो रननिती मैंने आपको बतलाई इंटर्व्यू अपने व्यक्तित्व को धादार बनाए अपने व्यक्तित्व को आकलशक बनाए अपने व्यक्तित्व को खुस्नुमा बनाए अपने व्यक्तित्व को आत्मिस्वासी बनाए अपने व्यक्तित्व को ऐसा बनाए कि जो आप से मिले वो प्रभावीत हो जाए कि वाह क्या व्यक्तितु से मिले थे जी वाह क्या हस्मुक आदमी था वाह बार बार उसे मिलने के इक्षा करती है चद्गन ऐसा व्यक्तितु इंटर्यू बोर को भी प्रफवित करता है और इंटर्यू बोर को मजबूर कर देता है ज्यादा अंक दिलाने के लिए चद्गन इ इंटर्यू में आपके नित्यतु छम्ता, आपका व्यक्तितु, आपका अत्मिश्वास, आपका पतिक्रिया देने का तरीका, आपका बहवार, आज तक अपने जीवन में जितने भी तरह के चीजों को अलजित किया है अपने व्यक्तितु में, वो सारे चीजों को वो लोग प बात करने का तरीका कैसा है ये सारे चीजें वो देखते हैं और यहीं सब चीजों की आधार पर आपका सक्षातकार होता है चादगर इसले व्यक्तित्व को अच्छा बनाइए और सक्षातकार में भी सफलता प्राप्त कीजिए यहीं आपके सफलता की दर्निती होगी तो जार्खन लोक से वायोग द्वारा ली जाने वाली प्रतियुक्ता परिक्षा जार्खन पब्लिक सर्विस कमिशन जैप्यसी की कैसी दर्निती बनाई चाए क्या सिलेबस होते हैं पीटी मेंस और इंटर्वियो तीनों चीजों के बारे में मैंने आपको डिटेल्स में बतला आप पेपर 1 में सफलता प्राप्त कर सकें और जादा से जादा अंक ला सकें इसी तरीके से चार्खन हम लोग एक जानकारियों को इकठा करेंगे वही उत्सा, वही उज्जा, वही सकारात्मक्सोस, वही जजबा, वही जनून और वही सुनहरे सपने लेकर के मैं फिर से आपके सामने में अगली कक्षाओं में पस्तुत होगा चादगन आप समों से अनुरोध है कि इस ख्वाब को पूरा करने के लिए जेपेसी के ख्वाब को पूरा करने के लिए चादगन आज नहीं अभी संकल्प ले लें एक्तम अपने आपको एकागर्चित कर लें और अपने अंदर से एक आत्मास्त की आवाज को मजबूत कर लें कि हाँ मुझे बनना है पदाधिकारी मुझे बनना है प्रसास्निक अधिकारी मुझे बनना है पुलिस पदाधिकारी मुझे बनना है जिला सिक्षा पदाधिकारी मुझे बनना है विर्ष सेवा का पदाधिकारी चादगन माता पिता के प्रती इससे बवा सम्मान और क्या हो सकता है अपने अभी भावकों अपने परिवार अपने रज्ज अपने राष्ट अपने जीले के पती इससे जादा गर्व की अनुगती कुछ नहीं हो सकती कि आप तरस्रास्निक अधिकारी बनें और लोग आपका सम्मान करें यहीं जीवन का फलसपा है चादगन यहीं जीवन जीने का तरीका है और तुसरों की मदद करना गरीबों की मदद करना उनकी दुआएं पराप्त करना यहीं जीवन का सबसे सही नेने होता है चादगन इसलिए इमानदार प्राधिकारी बने और सभों के पती सहयोग की भावना रखेंगे तो आप जीवन में हमेशा पसिद्धी के उहदे पर बुलंद पाएंगे जिस जिले से भी आपका टांसफर होगा लोग यहीं कहेंगे कि बहुत ही ड्राइ ओनेस्ट आदमी थे बहुत ही लोगों की मदद करने वाले बैखती थे बहुत ही डॉन टू अर्थ थे उनमें कोई भी घमंड नहीं था यहीं बहवार ही आपको आगे ले जाता है चादगन क्योंकि आदमी चले जाते हैं उनका बहवार याद रह जाता है पुना आप लोगों से मुलाकात होगी अगली कक्षाओं में जानेंगे हम लोग JPSC प्रादमभिक परिक्षा के लिए पेपर वन की तैयारी कैसे करें क्या हो रन्निती, क्या हो स्ट्राटरजी किस तरीके से जंडे को बुलंद किया जाए क्या है